Hello Dosto, स्वागत है आप सबका मेरी इस नई वीडियो में। दोस्तों, अगर आप भी Punjab National Bank के pnb mpassbook app का प्रयोग कर रहे थे अपनी ट्रांजैक्शन हिस्ट्री वगैरह और पासबुक देखने के लिए, तो ये वीडियो आप सबके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है। जी हाँ दोस्तों, अब आप इस ऐप का प्रयोग नहीं कर पाएंगे। 1 दिसंबर 2023 से Punjab National Bank द्वारा इस ऐप को बैन कर दिया गया है और इसे प्ले स्टोर से पूरी तरह से हटा दिया गया है। और जिन लोगों के पास पहले से ये ऐप है तो इस ऐप ने अब काम करना बंद कर दिया है। अब दोस्तों ऑनलाइन जो ट्रांजैक्शन हिस्ट्री है इस ऐप के द्वारा हम नहीं देख पाएंगे। सबसे पहले मैं आपको दिखा दे रहा हूँ, मेरे पास ये ऐप है। इस ऐप को जैसे ही ओपन करता हूँ तो एक एरर का मैसेज शो होता है और कई बार ट्राई करने के बाद दोस्तों एक आध बार ये ओपन हो जाता है, पर 1 दिसंबर 2023 से ये पूरी तरह से काम करना बंद कर देगा। चलिए आते हैं हम अपने प्ले स्टोर में। प्ले स्टोर में लिखते हैं हम pnb mpassbook और इसे सर्च कर देते हैं। सर्च करने के बाद दोस्तों देख लीजिए, इस ऐप का कोई भी लोगो या डाउनलोड ऑप्शन देखने को नहीं मिलता है। तो सवाल दोस्तों ये है कि अब हम अपना ऑनलाइन जो है ट्रांजैक्शन वगैरह कैसे देखेंगे। तो दोस्तों आपको बता दूं, Punjab National Bank द्वारा इस ऐप को रिप्लेस करते हुए एक नए ऐप को लॉन्च किया गया है जिसका नाम है pnb one, जो कि गूगल प्ले स्टोर पर अवेलेबल है और ये Punjab National Bank का ऑफिशियल ऐप है, जिसका इंटरफेस दोस्तों कुछ इस प्रकार का है। 4.3 की रेटिंग है, 10 मिलियन प्लस डाउनलोड्स हैं इसके। तो आप भी इसे फटाफट डाउनलोड कर लीजिए। इस ऐप के थ्रू दोस्तों ना केवल आप अपनी ट्रांजैक्शन हिस्ट्री, बैलेंस इंक्वायरी, उसके अलावा आप सभी प्रकार के ऑनलाइन मनी ट्रांसफ़र भी कर सकेंगे। तो आज की वीडियो में इतना ही दोस्तों। अगली वीडियो में हम जानेंगे कि pnb one app को किस प्रकार से यूज़ करेंगे। तब तक के लिए वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए ताकि और लोगों तक भी ये करेक्ट इन्फॉर्मेशन पहुंच सके। साथ ही इस चैनल के साथ जुड़े रहिए क्योंकि मैं इस तरह की इन्फॉर्मेशन वीडियो आप सबके लिए लाता रहता हूँ। और हाँ दोस्तों, ये pnb की ऑफिशियल ऐप है तो आप इसे बेफिक्र होकर यूज़ कर सकते हैं।